तू करने का हुनर रख, परिणाम की मत सोच, तू बस पंखों को फैला, ऊंचाइयों की मत सोच। तू रख हौसला अपने कर्म धर्म का, तू होने वाले नुकसान की मत सोच। यह पंक्तियाँ उस महापुरुष के लिए है जो खुद से पहले दूसरों के भले के लिए अपना कीमती वक्त निकालता है, वरना आज के समय में कौन अपना कौन पराया होता है। बिहार में नगर निकाय चुनाव की तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी है, लेकिन आज हम चुनाव के बारे में बात ना करके एक ऐसे प्रत्याशी के बारे में बात करेंगे जिनका राजनीति से कोई वास्ता ना होते हुए भी उन्होंने जनता के लिए बहुत कुछ किया है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे समाज सेवी की जो ना सिर्फ लोगों की मदद करते हैं बल्कि युवाओं के लिए उज्जवल भविष्य के लिए भी बहुत कुछ करते नजर आते हैं। हम बात कर रहे हैं आज डॉक्टर श्यामदेव जी उर्फ वैद्य जी के बारे में, जो एक डॉक्टर होने के साथ साथ समाज सेवी भी है। इस बार के चुनाव में उनकी पत्नी आशा देवी चेयरमैन पद पर अपनी किस्मत आजमा रही है, लेकिन इससे पहले समाज सेवी ने अपनी जनता के लिए इतने काम किए हैं कि जिनका गुणगान जितना भी करे उतना कम है। तो आज हम आपको बताएंगे समाज सेवी श्यामदेव जी के बारे में, जिन्होंने जनता के लिए कौन-कौन से कार्य किए हैं। क्षेत्र की गरीब लड़की की शादी में आर्थिक मदद करने से लेकर क्षेत्र के बुजुर्गों को ठंड के दिनों में कंबल का वितरण करने तक, कोरोना काल में क्षेत्र के लोगों को 21 दिनों तक दोनों टाइम का खाना खिलाने से लेकर मंदिर में आर्थिक मदद करने तक और साथ ही मंदिर में बाजा की व्यवस्था करने तक, क्षेत्र के लाचार लोगों का मुफ्त में इलाज करना हो या क्षेत्र के लोगों को आंख के इलाज के लिए जगह-जगह कैंप लगाकर नेत्र रोग विशेषज्ञ द्वारा इलाज करवाना हो, उन्होंने अपने फर्ज को बखूबी निभाया है। क्षेत्र में हर समाज के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रम करवाना और आर्थिक सहयोग करना, क्षेत्र के लोगों को हर पर्व त्योहार में आर्थिक मदद करना उनका साधारण सा काम है। श्यामदेव जी ने क्षेत्र के लोगों के 400 बच्चों को वस्त्र भी भेंट किए हैं। इतना ही नहीं, वे क्षेत्र के छोटे-छोटे बच्चों को पढ़ाई के लिए कॉपी किताब भी देते हैं ताकि वह पढ़ लिख कर अपना भविष्य उज्जवल बना सके। न केवल हिंदुओं के लिए बल्कि मुसलमान भाइयों के लिए भी रमजान के दिनों में इफ्तार का आयोजन श्यामदेव जी के द्वारा ही करवाया जाता है। क्षेत्र में उन बच्चों के लिए भी उन्होंने काम किया है जो खेल के मैदान में आगे बढ़कर देश का नाम रोशन करना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने क्रिकेट टूर्नामेंट का भी आयोजन करवाया है।
तो सोचिए कि जो समाज सेवी बिना किसी फायदे के जनता की इतनी मदद कर सकता है, अगर वह इंसान किसी तरह की मदद के द्वारा मिलकर आम जनता के लिए बहुत कुछ करने का जज्बा रखता हो तो क्या गलत है। चल रहे चुनाव में अगर उन्हें जीत मिल जाती है तो वह अपने क्षेत्र के रुके हुए विकास को पूरा करके अपने क्षेत्र का नक्शा बदलने का हुनर भी रखते हैं। तो अब देखना यह होगा कि 9 जून को होने वाले चुनाव में क्या श्यामदेव जी की पत्नी आशा देवी जीत हासिल कर पाती है या नहीं। यकीन मानिए, अगर वह जीत हासिल कर पाती है तो वह अपने क्षेत्र के साथ साथ अपनी जनता को भी एक नया भविष्य देंगे।